हाई मेरे यूटूब फेमली देखिए मैं आज लगाने जा रही हूँ आज विरस्पति बार के दिन है तो यह हल्दी है एक चोटकी हल्दी है एक चमच छोटा चमच बेसन है एक चोटा चमच एक दूध है तो इस दूध में मिलाऊंगी आपने चेहरा पर लगाऊंगी आप स के दिन तो नहीं भी आप लोगो सबरता है ना तो हल्दी चुटकी पानी में डालके नहां लीजिए बहुत लोग ऐसा है कि बिरस्पति बार के दिन साबन सरफ नहीं लगाते हैं तो यह अपने चेहरा पर लगाईए और इसको पेस्ट बनाईए इससे कोई नक्सान नहीं हो इसको पानी में घोलके अपने चेहरे पर लगाईए कि मुझ में छहीं जितना हो ओगकर भी कट जाएगा और नहीं जिसका और तो तो होने नहीं हालदी में हीतना गुन है हां हलदी होना चाहिए कि खरदा हो कोई बहुत लागा यह हलदीStirane पीशवाए हैं मसीन में इसलिए इसका कलर भी थोड़ा दब रहता है लेकिन बहुत लगदायक वाला चीज है यह आप लोग क्रीम तो लगाती है क्रीम लगाए यह बात नहीं है कि क्रीम हम बोलेंगे कि मत लगाए लेकिन हल्दी भी लगा कर देखिए चेहरा के लिए तो बहुत लोग बहु इसे तो रोज सपरे तो रोज लगाए रोज नहीं भी होता है सब्ता में एक दिए यहीं मान के चलिए कि आज भी रस्पति बार दिन है चलिए विसनु भगवान के खूस करते हैं विसनु भगवान भी खूस रहते हैं तो इसलिए आप लोग यहल्दी आदुद मिलाके लगाए मैं बेशन अपने मुह पर लगा ली हूँ इसमें एक चुटकी हल्दी है एक चमच बेशन है एक चमच दूद है इसके साथ में लगाए आप लोग विरस्पति बार अज दिन है तो चलिए अब दूद नहीं भी डाल सकती है जिसका दूद से अलर्जी है तो पानी म लिए अच्छा होगा इसकीन पर दागोग नहीं होने देगा तो चलिए आप लोग लगाए क्रीम तो बहुत लगाते हैं यह नहीं बोलूँगी क्रीम मत लगाए क्रीम भी लगाई है लेकिन इसका यह प्योग जरूर करिए भगवान भी खुस होते हैं विरस्पति बार के दिन हल्दी तो पानी में डाल कर नहाना चाहिए तो चलिए पानी में भी डाल दिजिए हल्दी और ऐसे भी मुझ पर लगाके नहाए विरस्पति बार के दिन हल्दी लगाने से विस्नु भगवान बहुत खुस होते हैं गरह भी हटता है आदमी के सब के उपर तो गरह एक लगा रहता है लेकिन आप लोग गरह भी हटाने के कोशिस करिए चलिए आप लोग नहाते हैं